Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूं। आज के इस सेगमेंट में देखिए Upcatet exam 2023 का जो होने वाला है, इसका जीएस स्पेशल पांचवा सीरीज स्टार्टअप है। पिछले वीडियो पे हमने जैसा कि कहा था, आप लोग 50 लाइक भी नहीं कंप्लीट कर पा रहे हैं यार, तो क्या हम आप मोटिवेशन नहीं दे रहे हैं, तो हम आपके लिए क्या सीरीज़ कंटिन्यू रखें या फिर होल्ड कर दें। महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए बहुत समय कीमती निकाल करके एक बार पीडीएफ टाइप करना पड़ता है, फिर वीडियो रिकॉर्ड करना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है, फिर अपलोड करना पड़ता है। कम से कम तीन से चार घंटे एक वीडियो को क्रिएट करने में लगता है, तो आपका तीन से पाँच सेकेंड लगता होगा बस लाइक करने में। तो आप लोग अवश्य लाइक कर दिया करिए। और जो स्टूडेंट अभी तक फॉलो नहीं किए इंस्टाग्राम पर, तो आप लोग फॉलो कर लीजिए। यहाँ से जो भी हमारी लेटेस्ट की अपडेट होंगी यहाँ से पता चलती रहेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपका देखिए, उपकार कहाँ स्थित है? उपकार का नाम ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Upcatet में दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है। उपकार का पूरा नाम है Uttar Pradesh council of agricultural research, Uttar Pradesh council of agriculture research, जो कि कहाँ पर स्थित है आपका? ऑप्शन देखिए, कानपुर, लखनऊ, वाराणसी, इलाहाबाद। इलाहाबाद का नाम वर्तमान में प्रयागराज हो गया है। इलाहाबाद आपका नहीं है, वाराणसी भी आपका आई आई बी आर है, कानपुर में आपका आई आई पी आर है और एन एस आई भी है। एन एस आई का मतलब है नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट, आपका कानपुर में ही है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है ये है लखनऊ। उपकार कहाँ पर है आपका? उपकार लखनऊ में स्थित है, ठीक है। अगला देखिए, उन्नत कृषि पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होता है? उन्नत कृषि ऑप्शन देखिए, भोपाल, पंजाब, नई दिल्ली और लखनऊ, ठीक है। तो ऑप्शन के अनुसार देखिए, हम थोड़ा आपको डिटेल में बताते चलते हैं। कृषक जगत आपका भोपाल से जारी होता है, नोट डाउन करते रहिएगा। कृषक जगत, कृषक जगत आपका भोपाल से जारी होता है, ठीक है। और यहीं पे कृषक दूत भी आपका भोपाल से जारी होता है, ठीक है। अब देखिए पंजाब में आएंगे तो खेती, खेती, खेती दुनिया, खेती दुनिया जो है ये आपकी पंजाब से बिलोंग करती है, मतलब पंजाब से प्रकाशित किया जाता है। नई दिल्ली से आपकी रिलीज की जाती है उन्नत कृषि, ठीक है। उन्नत कृषि, कृषि चयन का, और जो खेती है आपकी कृषि की प्रथम पत्रिका है ये पूछी गई है। कृषि की प्रथम पत्रिका कौन सी है? तो ये खेती है, नई दिल्ली से डेवलप की जाती है, मतलब प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। अब लखनऊ में आपका गन्ना आई I S R से निकलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश में हाई कोर्ट की स्थापना किस वर्ष में आपका हुआ था? ठीक है, ऑप्शन देखिए 1866, 1966, 1816, 1965। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका फर्स्ट ऑप्शन 1866, मतलब 1866 में उत्तर प्रदेश में हाई कोर्ट की स्थापना किया गया था। ठीक है, यहीं पर आपको बता देना चाहूँगा कि 1931 में आपका 1931 में भारत में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकृति का दुश्मन कहा जाता है। आम ऑप्शन देखिए आपका शीशम, बरगद, यूकेलिप्टस, बबूल। तो इसका ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसका यूकेलिप्टस सही आंसर है। मतलब प्रकृति का दुश्मन के नाम से जाना जाता है यूकेलिप्टस। क्यों? क्योंकि ये देखिए जो भूमिगत जल होता है ये एब्जॉर्ब करके एटमॉस्फेयर में एक्सटेंड कर देता है। कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो जैसे मान लीजिए ये आपका यूकेलिप्टस का पेड़ है, इसमें मोस्टली सबसे ज़्यादा वाटर पाया जाता है। ये रूट से अपना एब्जॉर्ब करके एक्सटेंड कर देता है पत्तियों लिप्स के द्वारा। ठीक है, वायर इसके आपके वायुमंडल में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, और जो student previous year question paper लेना चाहते हैं तो आप नीचे व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क करके पेपर ले सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? संविधान में आपके 16, 18, 21 और 22। तो देखिए 22 भाषाओं का उल्लेख है। अब आपको क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, आपसे कमेंट में बताना होगा कि आपको बाईसवां जो भाषा है, बाईसवां कौन सा भाषा को संविधान में जोड़ा गया है, ये आपको क्वेश्चन बताना होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से सही नहीं है। देखिए क्वेश्चन आपको केयरफुली पढ़ना पड़ेगा। ऑप्शन देखिए और क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर नहीं वर्ड दे देता है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो नहीं वर्ड दे, दे देते हैं और आप उस चीज़ को ध्यान न दे करके गलत कर देते हैं आंसर। ठीक है, ऑप्शन देखिए, ये आपका देश का नाम है और वहाँ के संसद का नाम है। ठीक है, संसद का मतलब पार्लियामेंट का नाम है। ठीक है, जापान के संसद का नाम है डाइट, ये भी आपका सही है। मालदीव के संसद का नाम है गढ़विस, गढ़विस है, ये गलती से गाली किया है। फिर यूएसए, यूएसए के जो संसद है उसको सीनेट के नाम से जाना जाता है, जबकि ये आपका लास्ट आंसर गलत है। भारत का जो संसद का नाम है उसको संसद ही कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, W H O World Health Organization की स्थापना कब हुई? ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, Upcatet का बहुत ही पॉपुलर वायरल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन है, इसको आप बिल्कुल कंठस्थ रखिएगा। सात अप्रैल, ये तो मोस्टली लोगों को पता होना चाहिए ना, सात अप्रैल को हुआ था। डब्ल्यू एच ओ मतलब स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है सात अप्रैल को। अब ऑप्शन देखिए, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अड़तालीस, दो हज़ार एक। तो इसका जो सही जवाब है सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, जिस दिन आपका स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है सात अप्रैल को प्रत्येक वर्ष। ठीक है, उन्नीस सौ अड़तालीस में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? ऑप्शन देखिए, बाईस मई, इकतीस मई, उनतीस जून और उनतीस अगस्त। तो उनतीस अगस्त को आपका क्या मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को आपका खेल दिवस मनाया जाता है, खेल दिवस। ठीक है, उनतीस जून को आपका राष्ट्रीय सांख्यिकी नेशनल स्टैटिस्टिक्स दिवस मनाया जाता है, सांख्यिकी दिवस। ठीक है, इसके बाद आप आइए इकतीस मई, तो इकतीस मई को विश्व anti smoking world anti smoking tobacco day मनाया जाता है, मतलब विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है इकतीस मई को। ठीक है, जबकि बाईस मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, माता टीला परियोजना, ये टीला नहीं है टी है। ठीक है, माता टीला परियोजना किस नदी पर बना हुआ है? ऑप्शन ए भागीरथी, बेतवा, ताप्ती, पेरियार। तो देखिए माता टीला जो परियोजना है ये बेतवा नदी पर बना हुआ है, जबकि आपका टिहरी बांध, टिहरी बांध जो है ये भागीरथी बांध पर नदी पर बना हुआ है। ठीक है, और उकाई परियोजना, देखिए जो टिहरी परियोजना है ये कहाँ पर है आपका? यूके में, यूके का मतलब उत्तराखंड में। ठीक है, और जो माता टीला परियोजना है बेतवा नदी पर बना हुआ है, ये आपका उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, यूपी एंड एमपी दोनों में है। ठीक है, अब उकाई परियोजना, उकाई परियोजना जो ताप्ती नदी पर बना हुआ है, ये ताप्ती नदी कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। ठीक है, अब नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आपका, पेरियार नदी पर कौन सा परियोजना बना हुआ है? तो इस पे जो बना हुआ है ये आपका है इडुक्की इडुक्की परियोजना पेरियार नदी पर बना हुआ है, ठीक है। ये कहाँ पर है? केरल में, केरल में ये जो परियोजना। अगला प्रश्न देखिए आपका, यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकतालीस, पैंतालीस, पचपन, छाछठ। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। चौबीस अक्टूबर को यूएनए दिवस मनाया जाता है और इसका जो तिरंगे का रंग है ये आपका है नीले कलर का, ठीक है। यूएनओ के संस्थापक कौन थे? पेनिक्लिन डी रूजवेल्ट, ठीक है। इसका मुख्यालय आपका कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन ये बताना है कि यूएनओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, ठीक है। यूएनओ के वर्तमान महासचिव आपके कौन है, ठीक है। अब इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन देखिए, नोबेल पुरस्कार में कितनी धनराशि डॉलर के रूप में आपकी मिलती है? तो ये डॉलर के रूप में मिलता है, कितना डॉलर मिलता है? एक लाख डॉलर, दस लाख डॉलर, बारह लाख डॉलर, पंद्रह लाख डॉलर। तो इसका जो सही जवाब है ये है एक लाख डॉलर मिलता है नोबेल पुरस्कार की पूर्ण धन धनराशि होती है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई है? ओलंपिक खेलों की शुरुआत, आधुनिक जो ओलंपिक खेल की शुरुआत हुई है, ऑप्शन देखिए उन्नीस सौ छियासी, अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ अड़सठ, अठारह सौ अड़सठ। तो इसका जो सही जवाब है अठारह सौ छियानवे। कहाँ से स्टार्ट हुआ है? ग्रीस देश के, ग्रीस देश के एथेंस नामक शहर में, शहर से इसका स्टार्टअप हुआ है, ठीक है। जबकि भारत में ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम 1928 में स्वर्ण पदक मिला था। 1928 में सर्वप्रथम भारत को ओलंपिक खेल में मिला था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था, कब हुआ था प्रथम एशियाई खेल का आयोजन? तो ऑप्शन यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ इक्यावन, दो हज़ार अठारह और उन्नीस सौ आठ। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका चार मार्च, चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन प्रथम। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में इसका सर्वप्रथम। उन्नीस सौ आठ में आपका हॉकी को ओलंपिक खेल में शामिल किया गया था। हॉकी को ओलंपिक खेल में शामिल किया गया था उन्नीस सौ आठ में, ठीक है। इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, हॉकी का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच कब हुआ?
ऑप्शन उन्नीस सौ उन्नीस, अट्ठारह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका जो सही जवाब है छब्बीस जून, छब्बीस जून अठारह सौ पंचानवे। ठीक है, छब्बीस जून अठारह सौ पंचानवे में सर्वप्रथम हॉकी को पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच हुआ था। किसके किसके बीच में हुआ था? ये आपका England, England versus Ireland, England versus Ireland के बीच में हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, हॉकी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? इसका तो आंसर मेरे हिसाब से नहीं बताना चाहिए। ठीक है, इसका आंसर आपको स्वयं इस नीचे कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमको बताना होगा कि आपकी कितनी बेहतरीन जीएस की तैयारी है। इसका आंसर मैं कदापि नहीं बताऊंगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत या स्थापना कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इसका जो स्टार्टअप हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे कहीं कहीं मिल जाता है। ठीक है, इक्यानवे बानवे, यदि इक्यानवे बानवे देगा तो ठीक है, या फिर इक्यानवे देगा तो भी ठीक है, बानवे देगा तो भी ठीक है। अगर दोनों ऑप्शन में दे देता है इक्यानवे इधर और बानवे इधर, तो आपको उन्नीस सौ इक्यानवे पर क्लिक करना है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, गौतम बुद्ध स्टेडियम कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए नोएडा, जयपुर, दिल्ली और श्रीनगर। तो इसका जो सही जवाब है गौतम बुद्ध स्टेडियम आपका नोएडा में स्थित है। ठीक है, सवाई मान सिंह, सवाई मान सिंह, अभी जब हमारा टैब आ जाएगा तब लिखने में इसमें आसानी हो जाएगी, क्योंकि इसमें लिखना बन नहीं रहा। सवाई मान सिंह आपकी जयपुर में है, दिल्ली में आपका फिरोज शाह कोटला है और श्रीनगर में आपका शेर ए कश्मीर, शेर ए कश्मीर। ठीक है, इसको आप लोग थोड़ा समझ लीजिएगा। वित्त सचिव का कार्यकाल कितने वर्ष तक होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार, छः, दो, तीन। तो इसका जो सही जवाब है ये तीन वर्ष तक होता है, लेकिन यदि भारत सरकार चाहे तो इसको दो वर्ष बढ़ा भी सकती है। ठीक है, यदि चाहे तो, अन्यथा तीन वर्ष की अवधि के बाद रिटायरमेंट, मतलब उस पोस्ट को छोड़ना पड़ता है, लीव करना पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन रहा। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? ठीक है, विवेक देवराय, नरेंद्र मोदी, बी के शाश्वत, रमेश चंद्र। तो ये देखिए विवेक देवराय जो हैं ये अर्थशास्त्री हैं, ठीक है। ये नीति आयोग के तीनों अध्यक्ष तो हैं, मतलब इसमें ये सदस्य हैं, अध्यक्ष नहीं हैं। वर्तमान अध्यक्ष नीति आयोग का कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो भारत के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं वो हमारे नरेंद्र मोदी हैं। तो इनसे क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है, ठीक है। नीति आयोग का अध्यक्ष वर्तमान का जो भी प्रधानमंत्री होता है वही होता है, जैसे कि आपके वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है। ये जो तीन हैं विवेक देवराय, ये आपके बदलते रहते हैं, ठीक है। ये अर्थशास्त्री थे, मतलब अर्थव्यवस्था को देखते थे। विवेक के शाश्वत आपके रक्षा विभाग से संबंधित थे और रमेश चंद्र आपके कृषि वैज्ञानिक थे। तो मतलब ये तीनों लोग नीति आयोग के सदस्य हैं, ठीक है। आगे देखिए, बहुत लाजवाब क्वेश्चन। इकाना स्टेडियम आप लोग आईपीएल देख रहे हैं ना, तो इकाना स्टेडियम में आपका क्रिकेट हुआ है। तो इकाना स्टेडियम आपका कहाँ पर स्थित है? कानपुर, लखनऊ, वाराणसी, दिल्ली। तो इसका जो सही जवाब है आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, लखनऊ है। अब देखिए यहाँ पर एक कोटेशन दिया गया है, जिस दिन हमारे सिग्नेचर ऑटोग्राफ में बदल जाएं उस दिन मान लीजिएगा आप कामयाब हो गए हैं। ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा कोटेशन कहा गया है। तो चलिए इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जिससे जो भी आपके दोस्त मित्र हैं वो भी Upcatet की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी थोड़ा राहत मिले, उनको भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिले। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।